नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 28 सितंबर 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की सिचुएशंस मैं देखूं तो पॉजिटिव है। आज के दिन में जैसे चल रहा है वैसे चलाइए, कंसिस्टेंसी मेंटेन्ड है, सिचुएशंस आपकी पॉजिटिव हैं। कार्यक्षेत्र में भी आपको कुछ ना कुछ नया एक इनोवेशन या कुछ इन्फॉर्मेशन सुनने को मिलेगी जिसको अगर आप अपने जीवन में फॉलो करते हैं तो आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है सब तरफ से। साथ ही साथ जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक थे, ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे थे, तो आज के दिन आपके सामने एक महत्वपूर्ण ऑप्शन आ सकता है जिसको एक्सप्लोर करना बनता है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। चीज़ें आपके लिए बिल्कुल ठीक चल रही हैं वृषभ राशि वालों, कुछ खास नेगेटिविटी या नकारात्मक ऊर्जा आप आज के दिन नहीं महसूस करेंगे। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक थे, अगर आपका निजी व्यापार है उसके विस्तार के बारे में आप सोच रहे थे, तो वो पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। मन आपका शांत रहेगा, ऊर्जावान बनेंगे। साथ ही साथ आज के दिन आपको आपके बॉसेस या जो क्रिटिकल व्यक्ति हैं जो आपकी बिजनेस ग्रोथ या आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ में उनका एक इंपॉर्टेंट हाथ रह सकता है, उनकी तरफ से आपको प्रोत्साहन देखने को मिलेगा। बात कर करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस बिल्कुल नॉर्मल हैं। आज का दिन आप परिवार के साथ बिता सकते हैं, जो आपके जीवन में चल रहे स्ट्रेस को मिटिगेट करके जाएगा। साथ ही साथ आगे आने वाले जीवन की आप प्लानिंग भी बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। अपने आप को और आपको सबल सक्षम बनाते हुए आगे चलने की तरफ फोकस्ड अप्रोच लेकर चलने के लिए प्लानिंग करनी चाहिए। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई अगर कोर्ट केस में आपका आ, कोई मैटर चल रहा है तो उसमें आपको पॉजिटिविटी मिलेगी, या नेगोशिएट करने की सिचुएशंस या आपका पलड़ा उसमें भारी होता हुआ नजर आएगा, यानी कि आपको रिलीफ उस जो स्ट्रेस आपके जीवन में चल रहा था उससे देखने को मिलेगा। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव हैं। कार्यक्षेत्र में कुछ नवीनतम प्रणाली आप अपने कार्यक्षेत्र में लगा सकते हैं, कुछ टेक्निक चेंज कर सकते हैं, कुछ ना कुछ एक चेंज है जो पॉजिटिव है जो आपके कार्यक्षेत्र में पॉजिटिविटी ला सकता है। अब वो कार्यक्षेत्र आपका निजी व्यवसाय भी हो सकता है, आपका जॉब भी हो सकता है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि आपके द्वारा यूज़ की गई कोई भी स्ट्रैटेजी, कोई भी टेक्निक, कोई भी टैक्टिक्स आपकी सिचुएशन को और पॉजिटिव कर सकती है। जो भी आप नया बेहतर चेंज लाना चाहते हैं उसकी शुरुआत आज के दिन से आपको देखने को मिलेगी। रिलेशनशिप में स्थिरता बनी रहेगी तो उसमें कुछ उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा, सामान्यतः परिस्थिति वहां रहेगी। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। You are doing absolutely fine. आज के दिन कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। नकारात्मक फेज से आप ऑलमोस्ट आ चुके हैं बाहर। अपने आप को और ऊर्जावान बनाइए, अपनी परिस्थिति को और मजबूत करिए। जिस तरह से आप चल रहे हैं काबिल तारीफ है। आगे चलते चलिए, आपको अपनी चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। मन आपका शांत रहेगा। साथ ही साथ लंबे समय से अगर आप किसी मैटर में या किसी जगह आप निवेश करने की सोच रहे थे, अब वो सिचुएशंस आपके सामने नजर आएंगी। साथ ही साथ आज के दिन आपका मन भी शांत रहेगा, पॉजिटिविटी को भी महसूस करेंगे। आज के दिन आप अपने ऊपर काम कर सकते हैं, थोड़ा सा टाइम अपने लिए निकालिए जिसलिए जिसकी वजह से आप नेक्स्ट जो बहत्तर घंटे या तीन चार दिन में जो पॉजिटिविटी आ रही है उसके लिए आप अपने आप को बेहतरीन तरीके से तैयार कर पाएंगे। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। सिचुएशंस ठीक है कन्या राशि वालों, कुछ खास आज के दिन नवीनतम आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे चल रहा है वो बिल्कुल ठीक है, मोमेंटम आपका बना हुआ है, कॉन्फिडेंस लेवल आपका अप है, जिस तरह से सिचुएशंस को लेकर चल रहे हैं वो काबिल तारीफ है। Consistency is the key for your success. आज के दिन लगे रहिए, जैसे चल रहे हैं बिल्कुल मोमेंटम वैसे ही, उसको नीचे नहीं गिरने दें। आज के दिन आपको सभी तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। कोई व्यक्ति विशेष आपको हेल्प एक्सटेंड कर सकता है जो कार्य क्षेत्र में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक हो सकता है। इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस के बारे में भी आपको किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से कोई महत्वपूर्ण राय भी मिल सकती है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। You are doing absolutely fine तुला राशि वालों, आज के दिन कुछ खास नयापन देखने को नहीं मिलेगा, जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। निवेश करने के बारे में अगर आप ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे थे तो हालांकि आज के दिन आपके सामने ऑप्शंस आ सकते हैं, लेकिन उसको सोच समझकर आपको अख्तियार करने की ज़रूरत है कि कौन सा ऑप्शन आप आगे लेकर जा रहे हैं। साथ ही साथ आज के दिन परिवार के साथ बिताइए समय जो आपको रेजुमिनेट करके जाए। आपकी लॉन्ग टर्म अगर आप ट्रैवल में इंडिकेटिव कोई इंडिकेशन आपको प्रोफेशनली मिल रहा था, जिस यात्रा को आप पोस्टपोन कर रहे थे, आज के दिन आपको वो ऑप्शन टेकअप कर लेना चाहिए। अगर आप ट्रैवल करते हैं फॉर वर्क रिलेटेड अगर कोई कॉज रहता है तो उससे आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी और कार्य क्षेत्र में भी आपको मोर ग्राउंडेडनेस देखने को मिलेगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आज के दिन वृश्चिक राशि वालों फर्स्ट हाफ आपके लिए तनावपूर्ण रह सकता है, कार्य क्षेत्र में व्यस्तता रह सकती है, नकारात्मक व्यक्ति या नकारात्मक सोच से आप घिर सकते हैं। दोनों ही सिचुएशंस को इग्नोर करने की कोशिश करनी चाहिए। बेस्ट ऑप्शंस आपके लिए ये है कि आप नकारात्मक ऊर्जा से अपने आप को दूर करें, अपने दिमाग को शांत रखें और सारे ऑप्शंस को बेहतरीन तरीके से एक्सप्लोर करने के लिए अपने मन को शांत रखते हुए जो आपका दिल कह रहा है, जो आपका मन जिस पे अडिग है, उसी ऑप्शन को आपको आगे लेकर चलना चाहिए। रिलेशनशिप में स्थिरता बनी रहेगी, वो ही एक आपके लिए प्रेरणा का एक सोर्स हो सकता है जो आपको इस नकारात्मक फेज या समय से निकाल कर ले जाएगा। किसी व्यक्ति विशेष के साथ साझा करिए अपनी प्रॉब्लम, जिससे कि आपको उनकी तरफ से कोई बहुमूल्य राय या सुझाव मिल सके। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए बिल्कुल ठीक है, अनुकूल है धनु राशि वालों। खास नकारात्मक ऊर्जा या नेगेटिविटी आपको किसी भी तरह किसी भी एस्पेक्ट में देखने को नहीं मिलेगी। जिस तरह से आप अपनी चीज़ों को लेकर चल रहे हैं काफ़ी काबिल तारीफ है, वैसे ही चलते चलिए। कहीं से भी आपको कोई नकारात्मक ऊर्जा ना आ, देखने को मिले, इसलिए आज के दिन को आपको इफेक्टिवली प्लान करके चलना है। अध्यात्म का सहारा ले सकते हैं, पूजा पाठ में मन लगा सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, किसी प्रकार की साधना कर सकते हैं जो आपको इस नकारात्मक फेज में अगर आपके डे टू डे में थोड़ा सा आप फील कर रहे हैं लो, तो उससे आपको निकाल कर ले जाएगा।
बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। सिचुएशंस मकर राशि वालों आपके लिए बिल्कुल अनुकूल हैं, कुछ खास नेगेटिविटी आपको परिस्थितियों में देखने को नहीं मिलेगी। जिस प्रकार से आप चल रहे हैं बिल्कुल ठीक है। आ, परिवार का सपोर्ट मिला रहेगा, बनता बन, निरंतर मिला मिलता भी रहेगा। कुछ ना कुछ आपके लिए परिस्थितियां बन रही हैं जहां पर आप अपना एक निजी व्यवसाय स्टार्ट कर सकते हैं, अपने कामकाज का दायरा भी आप एक्सपैंड कर सकते हैं, एक्सपेंशन की तरफ आप बढ़ चुके हैं। काबिल तारीफ़ है जो आपके एफर्ट्स आपने किए, अकेले ही लिए हैं और उसी तरह से कंसिस्टेंसी के साथ आगे चलते चलिए, आपको ओवरऑल अपनी सिचुएशंस में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी, चाहे वो कार्यक्षेत्र के संदर्भ में हो, चाहे पारिवारिक स्थिरता के संदर्भ में हो। कुछ नया कामकाज करने की सोच रहे हैं या नौकरी करने के साथ साथ कुछ नया करने की सोच रहे हैं, वो परिस्थिति भी आपके सामने आएगी। और साइड बाय साइड अगर आप कुछ और चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, आम, आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है। इसी तरह से चलते चलिए, आपको सब तरफ से एक कोई शुभ शुभता या शुभ संकेत देखने को मिलेगा। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। सिचुएशंस कुंभ राशि वालों आपके लिए बिल्कुल ठीक हैं, कहीं से भी कोई नेगेटिव सिचुएशंस या परिस्थिति नहीं है। कंसिस्टेंसी इज़ ऑल्सो आपके लिए एक आज के दिन एक इंपॉर्टेंट मैटर हो सकता है। साथ ही साथ आज के दिन इंफॉर्मेशन चैनल को आपको ओपन अप रखना है। इंफॉर्मेशन ऑफ एनी काइंड, कार्यक्षेत्र में स्थिरता की हो, नौकरी चेंज करने की हो, आप बिजनेस अगर आपका निजी व्यवसाय है उसको एक्सपैंड करने के लिए हो, परिवार के किसी सदस्य या परिवार के किसी सदस्य के लिए कोई सूचना हो जहां पर आप उनकी मदद कर सकते हैं या परिवार को एक साथ लेकर चल सकते हैं। Information of any kind is fruitful for you आज के दिन अगर आप उसको सही तरीके से उसको चैनलाइज करके आगे बढ़े तो। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में कम्युनिकेशन को क्रिस्टल क्लियर रखिए जिससे कि आप कॉन्फ्लिक्ट्स को अवॉइड कर सकें। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है। मीन राशि वालों कहीं से कोई नेगेटिव सकारात्मक नेगेटिव सिचुएशन नहीं है। सकारात्मकता को अपने जीवन में इम्बाइब करिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरह से पॉजिटिव सिचुएशंस देखने को मिलेंगी। नेगेटिव सिचुएशंस को दूर रखने का सबसे अच्छा उपाय ये है कि जहां पर आपको लगता है कि वो इवेंट, वो सिनेरियो, वो सिचुएशंस, वो परिस्थिति या वो व्यक्ति विशेष अगर आपके कॉन्फिडेंस लेवल को नीचे कर कर जाते हैं तो आपको वहां से इमीडिएटली अपने आप को डिटैच करना है। अपने थॉट प्रोसेस को किसी कंस्ट्रक्टिव चीज़ में लगाइए जहां से आपकी एनर्जी जो यहाँ पे टर्न आउट हो रही है वो ना हो। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में आप नवीनतम स्ट्रैटेजीज को या आपका क्रिएटिव बेंट ऑफ माइंड को आप एक्टिव करेंगे तो आपके जीवन में चल रहे जो नकारात्मकता है इससे आप दूर रहेंगे। परिवार के साथ बिताइए समय, उनके लीजिए इनपुट्स। आपके जीवन में चल रही किसी भी बाधा को जो कार्यक्षेत्र से संबंधित है वहां से भी आपको काफ़ी ज़्यादा आज के दिन आपके एक्सपेक्टेशंस के विरुद्ध कुछ ना कुछ बहुत अच्छी एक राय मिलेगी। तो आपके लिए एक सिचुएशन ये बनती है कि अगर आप अपने परिवार में अपनी प्रॉब्लम्स नहीं शेयर करते हैं कार्य क्षेत्र की तो शेयर करिए, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड तरीके से आज के दिन आपको एक सुझाव के रूप में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।